नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी बहन भाइयों का हार्दिक स्वागत है Guruji world exam study पर। दोस्तों, आज हम यहाँ पर 15-16 पॉइंट को देखेंगे, जहाँ से 50 से 55 पॉइंट हम निकाल लेंगे। ऐसी व्याख्या पूरे यूट्यूब पर बहुत फास्टली से करने वाला हूँ। एक कॉपी एक पेन ले लेना, क्योंकि इससे कठिन पेपर बन ही नहीं सकता। मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि टेट का एग्जाम आपका बहुत पास में है, बस डिप्रेशन को अपने आप को हटाना है, ठीक है ना। सकारात्मक सोच के साथ इस वीडियो को देखना है। जय हिंद, वंदे मातरम। आपके माता पिता को वंदे मातरम। आपके परिवार को बहुत आशाएं हैं कि आप एक शिक्षक बनने वाले हैं। जय हिंद। चलते हैं, स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। गुरुजी वर्ल्ड राष्ट्र के नाम शिक्षा सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा, क्योंकि यहाँ पर थमता नहीं है सिलसिला, केवल बात होती है शिक्षक भर्ती की, ठीक है। शिक्षक भर्ती के लिए यहाँ पर आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सबसे पहला पॉइंट अगर हम बात करते हैं, देखिएगा वीडियो को बहुत फास्टली से खत्म करेंगे हम। यहाँ पर अगर हम बात करें लियोपार्ड मैट्रिक्स, ये आपके लिए पर्यावरण में नया शब्द है, लेकिन आपके सिलेबस में क्या है सुनिएगा। लियोपार्ड एक मैट्रिक्स में एक परियोजना है, या कह सकते हैं इसको योजना। एक असेसमेंट की बात करते हैं कि ENVIORNMENT जो असेसमेंट है, जो इफेक्ट है, यानी अगर हम बात करें कि पर्यावरण में जो प्रभाव है उसके आकलन के लिए एक परियोजना निकाली गई, उसका नाम क्या है, लियोपोल्ड मैट्रिक्स। क्वेश्चन कैसे आएगा कि लियोपोल्ड मैट्रिक्स क्या है, किससे संबंधित है, तो आपका राइट आंसर होगा पर्यावरण से संबंधित है। और आपसे यह भी कह सकता है कि पर्यावरण का आकलन किस तरीके से किया जा सकता है, तो ऑप्शन में अगर लियोपोल्ड मैट्रिक्स है तो भैया मार देना। कब आई थी? 1971 में आई थी। कहाँ से? भैया लियोपोल्ड एक वैज्ञानिक थे जिनको अमेरिका से ताल्लुकात रखते थे। कहाँ के थे? अमेरिका के वैज्ञानिक थे लियोपोल्ड, और इन्हीं के नाम पर रख दिया गया पूरा नाम लियोपोल्ड मैट्रिक्स, जो आकलन करने की प्रभावी योजना है। अमेरिका से इसका प्रारंभ हुआ था सन 1971 में, ठीक है। ये पॉइंट आपका खत्म हुआ। अब हम चलते हैं सामाजिक वानिकी कार्यक्रम। सामाजिक वानिकी कार्यक्रम क्या है? सबसे पहले आपको कम से कम 2 से 3 बार यही पूछ चुका है इसका सन, ठीक है। तो याद रखिएगा, जो मैं बताऊं उसका सन याद रख लेना, इसका एक बार भूल जाना। सामाजिक वानिकी कार्यक्रम जो है किससे संबंधित है? ENVIORNMENT से संबंधित है, कोई दिक्कत नहीं है। कब स्टार्ट हुआ है? 1976 में सामाजिक वानिकी कार्यक्रम स्टार्ट हुआ है। एक चीज़ और याद रखना है कि वानिकी से मुझे एक और चीज़ ध्यान में आ रही है कि वानिकी यानी वन दिवस कब मनाया जाता है, तो ध्यान रखिएगा कि वन दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों, आंसर नीचे करिएगा फटाफट। जैसे अगर हम बात करते हैं 22 मई को जैव विविधता दिवस, 22 मार्च को जल दिवस और 21 मार्च को दोस्तों विश्व वानिकी दिवस मनाया जाता है। जी हाँ, क्या मनाया जाता है? मैंने कहा 21 मार्च को विश्व वानिकी दिवस मनाया जाता है। ये भी पॉइंट आप नोट कर सकते हो क्योंकि ये पर्यावरण से क्वेश्चन ताल्लुकात रखता है। नेक्स्ट पॉइंट पर चलते हैं बिना रुके। कहता है पग मार्क तकनीक। देखिए वीडियो अच्छा लगेगा और तभी जो है आप लाइक सब्सक्राइब करेंगे क्योंकि आप समझदार हैं मेरे भाई। पग मार्क तकनीक सुनिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, डबल स्टार में लगाइएगा। पग मार्क जो टेक्निकल, अ, जो है टेक्नोलॉजी है, क्या है सर? पग मार्क एक तकनीक है, टेक्नोलॉजी है। यह क्या है? जनसंख्या का आकलन किया जाता है। इसमें किसका आप आकलन करोगे सर?
इसमें जो विभिन्न जो वन्यजीव हैं, यहाँ पर अगर हम बात करते हैं, जो अपने जीव जंतु की बात करते हैं, तो वहाँ पर उसका हम आकलन करते हैं। और किसका आकलन? उनकी जनसंख्या का आकलन, ठीक है, कितनी वो पॉपुलेशन में है, कितने नंबर फैक्टर्स में है, ठीक है। तो क्या है ये? ये एक तकनीक है विभिन्न वन्यजीव के आकलन के लिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से पूछा गया है। इसमें ऑप्शंस क्या थे देखिएगा, पगमार्क तकनीक प्रयोग किया जाता है, ऐसे क्वेश्चन था। और ऑप्शंस थे आपके वनों में जानवरों का अवलोकन करने के लिए, दुर्लभ वन्यजीव पक्षी के लिए, या विभिन्न वन्यजीव की जनसंख्या के लिए। जब भी हम वन्यजीव की जनसंख्या को पहचानने के लिए करते हैं तो हम क्या करते हैं, पगमार्क तकनीक का यूज करते हैं, ठीक है। क्या सर, या एक बार और मैं रिपीट कर रहा हूं, पगमार्क तकनीक वो होती है जहां पर वन्यजीव की जनसंख्या का आकलन किया जाता है। सीधे शब्दों में ऐसे समझ लेना, भूलोगे नहीं, ठीक है। हम नेक्स्ट पॉइंट पर चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हमारा ये है, बहुत इंपॉर्टेंट, जो आगे आने वाले दो पॉइंट हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कह रहा भारतीय वन्य जीव संस्थान, बार बार मैंने बताया है कि आप सभी जानते हो कि देहरादून में है, लेकिन इसका एक जनसंख्या और इसी के साथ मैंने एक फैक्ट और तैयार किया है कि यहाँ पर एक है भारतीय वन्य जीव संस्थान, एक है भारतीय वन जीव संरक्षण। जब भी हम बात करते हैं भारतीय वन्य जीव संस्थान तो देहरादून में है, उन्नीस सौ बयासी में इसकी स्थापना हुई थी और इसके पहले, इससे दस साल पहले, यानी अगर हम इसके दस साल पहले जाएँ तो उन्नीस सौ बहत्तर हो जाएगा। तो उन्नीस सौ बहत्तर में एक परियोजना आई थी या अधिनियम आया था, उसको कहा गया भारतीय वन जीव संरक्षण। तो भारतीय वन जीव संरक्षण का अगर सन पूछ ले, क्योंकि ये दो सन आपको बिल्कुल भूलने नहीं है, ठीक है, इसको हम ट्रिपल स्टार में लगा के अपनी कॉपी में, नोटबुक में हम जो है नोट कर लेंगे। याद रखिएगा भारतीय वन्य जीव संस्थान देहरादून में था, ठीक है, पूछ सकता है, लेकिन अगर डिफिकल्ट और बनाएगा तो सन पूछ लेगा उन्नीस सौ बयासी में। क्या वन्य जीव संस्थान, ना कि वन जीव संरक्षण। भारतीय वन जीव संरक्षण अधिनियम दोस्तों कब आया था? उन्नीस सौ बहत्तर में आया था, यानी वन जीव संस्थान से दस साल पहले आया था। दोनों को आपको अपनी चैन श्रृंखला में, अपने दिमाग की चैन श्रृंखला में याद कर लेना है, ठीक है। चलता हूं दोस्तों नेक्स्ट पर, बायोडाइवर्सिटी। बहुत सिंपल सा है कि बायोडाइवर्सिटी बार बार पढ़ा है, लेकिन इससे दो क्वेश्चन और नए बन रहे थे, मैंने कहा इसको और बता देता हूं। देखिएगा, जैव विविधता को इंग्लिश में कहते हैं बायोडाइवर्सिटी। बायोडाइवर्सिटी का मतलब होता है कि जहां पर सबसे ज़्यादा जैव विविधता पाई जाती है वो हमारा क्षेत्र है आपका भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा, जो पृथ्वी के जीरो डिग्री यानी इक्वेटर कह सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है, सबसे ज़्यादा पानी बरसता है और दोपहर के समय ही पानी बरसता है। जहां सबसे ज़्यादा पानी बरसता है वहां सबसे ज़्यादा गर्मी भी होती है, ठीक है। तो जैव विविधता यानी अगर हम बात करते हैं कि शब्द का प्रयोग उन्नीस सौ छियासी में हुआ था, किसने सर किया था? वाल्टर जी रोसन। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वाल्टर जी रोसन ने शब्द का प्रयोग किया था जैव विविधता का। लेकिन यही क्वेश्चन आता है, यही आपको ध्यान रखना है। अब हम एक और आपको नॉलेज दे देते हैं कि व्यापक प्रचार, इनके बाद क्या हुआ कि इसका जो है व्यापक स्तर पर प्रचार हुआ। तो व्यापक अगर हम जैव विविधता का प्रचार करते हैं तो ई ओ निल्सन महोदय ने यहाँ पर व्यापक प्रचार किया था, क्या? बायोडाइवर्सिटी का, ठीक है ना। बायोडाइवर्सिटी का हमारा शब्द का प्रयोग वाल्टर जी रोसन थे, लेकिन अगर हम व्यापकता के रूप में अगर हम बात करते हैं यूज करने वाले वो हमारे साथ थे ई ओ निल्सन। क्लियर। अब हम बात करते हैं बायोडाइवर्सिटी से एक पुस्तक जो आपको हमने कभी नहीं पढ़ाई है, आज हम उसको भी पढ़ा दे रहे हैं। देखिएगा, दिवस 22 मई प्रत्येक साल। अब आपको देखिएगा, आपको मैंने हमेशा बताया है कि 22 मार्च अगर आता है तो जल दिवस लगा दो, एक महीना और बढ़ा दो, 22 अप्रैल आ जाता है, इसको पृथ्वी दिवस कर दो और एक महीना और बढ़ा दो, यानी 22 मई आ जाएगा, तो आप जैव विविधता दिवस मना देंगे। तो हमने क्या कहा, हमने अभी आपको इस वीडियो में तीन चार चीज़ें बताई हैं। एक 21 मार्च अगर आता है तो जैव वानिकी दिवस हो जाता है, एक 22 मार्च अगर आता है तो जल दिवस, और एक 22 अप्रैल एक महीना बढ़ा दिया तो पृथ्वी दिवस, और एक और हमने महीना बढ़ा दिया 22 मई तो जैव विविधता दिवस हो जाएगा, जो प्रत्येक साल मनाया जाता है। बायोडाइवर्सिटी इन इंडिया एक पुस्तक है जिसको हमने लिखा है, लिख, लिखा है, जिसको किसने लिखा है, यहाँ पर टी पुलैया जो है इसके लेखक हो जाएंगे, कौन हो जाएंगे सर, टी पुलैया हो जाएंगे। बायोडाइवर्सिटी इन इंडिया एक पुस्तक है, क्या है, बायोडाइवर्सिटी इन इंडिया, यानी पुस्तक का नाम ही है, इतना ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है क्योंकि ये पुस्तक आपके बायोडाइवर्सिटी से रिलेट करती है और बायोडाइवर्सिटी जो चैप्टर है वो आपका पर्यावरण से रिलेट करता है, ठीक है, दिमाग में रखना है। 16 सितंबर को आप ओजोन से जो मनाते हैं वो अलग चीज़ है, लेकिन यहाँ पर हमारी चीज़ें अलग हैं, ठीक है, वो हमने कल वाले चैप्टर में आपको पढ़ाई थी। अब हम बात करते हैं भारत में आर्द्र भूमि। भारत में आर्द्र भूमि को पढ़ाने का मकसद क्या है, इससे तीन चार पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट नए निकले हैं। क्या निकले हैं सुनिएगा, देखिएगा भारत में आर्द्र भूमि की संख्या अभी किसी बच्चे को नहीं पता था कितनी है, 26 है। बहुत सारे बच्चों को पता भी होगी, ऐसा नहीं है, लेकिन याद रखिएगा मैंने एक वीडियो में 1917 कह दिया था शायद, तो याद रखिएगा उसको आपको क्या करना है, करेक्ट करके कर लेना है, 1971 कर लेना है। क्या कि रामसर अगर जो है संधि आती है, रामसर संधि, पहला नंबर क्वेश्चन ऐसे पूछ सकता है कि भारत में आर्द्र आर्द्र भूमि की संख्या कितनी है, तो आप कहोगे सर 26 है, ठीक है। पॉइंट नंबर टू आपसे ये कह सकता है कि रामसर जो संधि है वो किससे संबंधित है, तो आपका आंसर होगा आर्द्र भूमि से संबंधित है, ठीक है ना, क्योंकि ऑप्शंस में वन्य जीव भी होगा, ऑप्शंस में आपका पर्यावरण होगा, ऑप्शंस में आपका जो है आर्द्र भूमि होगा। तो रामसर जो संधि है वो झीलों से रिलेट करती थी, इसको हम वेटलैंड कहते हैं, और याद रखना है कि ये आर्द्र भूमि से संबंधित है, ठीक है। अब हमें संख्या जाननी है तो हमने कह दिया 26 है, लेकिन क्या है ये आर्द्र जो है भूमि है अभी तक ये नहीं पता था। आप समझ लो कभी भी भूलोगे नहीं। एक जल व स्थल के बीच का जो संक्रमिका का क्षेत्र होता है, यहाँ का जो क्षेत्र होता है यही जो है हमारा क्या है, आर्द्र भूमि से रिलेट करते हैं। जब सम्मेलन की बात आती है दोस्तों तो सम्मेलन हमारा 1971 में हुआ था, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको डबल स्टार में लिखना है किसको, इस वाले क्वेश्चन को, कि 1971 और संबंधित किससे था, रामसर संधि से, ठीक है। प्रत्येक वर्ष को हमने हमने इस वीडियो में कम से कम सात से आठ जो है आपको डे बताए हैं। 21 मार्च मैंने बताया है आपको वानिकी दिवस, फिर से रिपीट कर रहा हूँ, 22 मार्च को मार्च को बताया है जल दिवस, 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस, 22 मई को बायोडाइवर्सिटी दिवस, 16 सितंबर को ओजोन दिवस, ठीक है, ये सारे बताए हैं। लेकिन यहाँ पर एक और आ रहा है, प्रत्येक वर्ष जो है दो फरवरी को हम आर्द्र भूमि दिवस मनाते हैं। अब आर्द्र भूमि दिवस को मतलब ये नहीं है कि आपने यही जो है वर्ड आ गया तो कर देंगे। अगर क्वेश्चन में वेटलैंड दिवस आ जाता है, वेटलैंड डे, तो दोस्तों मतलब वही होगा, क्योंकि वेटलैंड एक इंग्लिश वर्ड है तो आप उसमें खोज नहीं पाओगे, क्योंकि वेटलैंड अगर हिंदी में लिख के आ गया और इंग्लिश वाले क्वेश्चन की तरफ, क्योंकि पेपर हमारा हिंदी में भी होता है इंग्लिश में भी होता है, तो इधर वेटलैंड लिखा होगा अगर हिंदी में तो भी इधर इंग्लिश में भी वेटलैंड लिखा होगा, ठीक है। अगर आर्द्र भूमि हिंदी में लिखा होगा तब हमारा वेटलैंड इंग्लिश में इधर लिखा होगा, तो दोनों को चीज़ों को भूलना नहीं है, क्योंकि यहाँ पर प्रत्येक वर्ष दो फरवरी को वेटलैंड डे मनाते हैं। क्या वही चीज़ है आर्द्र भूमि दिवस।
अब हम बात करते हैं green peace. Green peace international मैंने पहले पढ़ाया है, लेकिन सुनो, ग्रीन पीस का मुख्यालय हमारा है एम्स्टर्डम में, ठीक है ना। ये कहाँ पर जगह है सर? नीदरलैंड में है। और संस्था यानी काम क्या करती है? ये पर्यावरण को बचाने के लिए काम करती है, संरक्षण के लिए काम करती है। इसका भी सन आपको याद रखना है, 1971 में इसको स्थापित किया गया था, ठीक है, स्थापित किया गया था। लंदन से भी इसको हम जोड़ते हैं, लेकिन आपको मुख्यालय तो बिल्कुल भूलना नहीं है। ग्रीन पीस किसके संबंधित जो है, किस, किससे संबंधित है? पर्यावरण के संरक्षण के लिए संबंधित है। आपको ये भी पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से दिमाग में रखना है साहब, ठीक है। चलता हूं दोस्तों ग्रेट बैरियर रीफ पर। ग्रेट बैरियर रीफ क्या है? देखिए, अगर हम भारत का मैप पढ़ते हैं तो भारत के पूरा इंडिया विश्व का मैप पढ़ते हैं तो यहाँ पर अगर भारत है तो इसके पूरे यहाँ पर क्या है, यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया है। ऑस्ट्रेलिया की अगर हम बात करते हैं तो ग्रेट बैरियर रीफ जो है हमारा क्या है, एक प्रवाल भित्ति है जहाँ पर मृत यानी अस्थि पंजरों, जो अस्थि पंजर होते हैं मूंगे के, उनकी चट्टानें हो जाती हैं, ठीक है ना, कवर से। तो वहाँ पर क्या होता है कि वहाँ पर एक प्रवाल भित्ति होती है जिसको हम बहुत बड़ी चट्टान के, जैसे अपने यहाँ हिमालय है, ठीक है, ऐसे वहाँ पर मूंगे की चट्टानें हैं, कीड़ों से बनती हैं, कह सकते हो नॉर्मल भाषा में, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा कि प्रवाल भित्ति जो होती है, इसको हम कोरल रीफ भी कहते हैं। तो प्रवाल भित्ति, इसको मूंगे की चट्टान हम जानते हैं, कहाँ पर है? ऑस्ट्रेलिया में है। दिमाग में रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यह चट्टान पूरे विश्व की सबसे बड़ी चट्टान है। किसकी? अगर पूछे मूंगे की चट्टान, ठीक है। एक क्वेश्चन अगर घुमा के ऐसे भी पूछ सकता है, क्योंकि सभी लोग जानते हैं बायोडीजल किससे प्राप्त होता है, जेट्रोफा से प्राप्त होता है। लेकिन जेट्रोफा का नाम ही दोस्तों है, दूसरा नाम है रतनजोत। इस क्वेश्चन को आया हुआ मानते हैं क्योंकि बहुत बार पूछा गया है कि एक बार ऐसे घुमा के पूछ दिया जाता है कि बायोडीजल का पौधा कौन सा है, तो आपका आंसर में उस टाइम जेट्रोफा नहीं था, उस टाइम हमारा क्या था, रतनजोत। अब बच्चे सोचने लगे रतनजोत रतनजोत क्या है, ठीक है। तो दिमाग में रखना है कि रतनजोत हमारा क्या है, हमारा जेट्रोफा ही है, ठीक है। क्या है साहब, रतनजोत हमारा क्या है, जेट्रोफा है, और जेट्राफो जेट्रोफा ही हमारा क्या है, रतनजोत है। तीनों चीज, दोनों चीज़ें आपको इधर उधर करके देख लेनी है, कोई भी दिमाग नहीं ज़्यादा लगाना है। तो क्या है रतनजोत, हमारा बायोडीजल का पौधा है, या जेट्रोफा क्या है, इस बार ये संभावना है कि जेट्रोफा बायोडीजल डीजल से संबंधित है, यही पूछ लेगा। या सिनकोना हमारा किससे संबंधित है, मलेरिया से संबंधित है, ये पूछ लेगा, ठीक है। दिमाग में आपको रखना है सिनकोना मलेरिया से संबंधित है। अब हम चलते हैं ऑपरेशन ग्रीन क्या है। देखिएगा ऑपरेशन ग्रीन साहब, ऑपरेशन ग्रीन क्या है, वृक्षों की कमी से संबंधित एक योजना आई थी। हमारा जब भारत हम पढ़ते हैं, सुनिएगा ऑपरेशन ग्रीन के बारे में, ऑपरेशन ग्रीन के बारे में एक हमारा जब भारत हम पढ़ते हैं, चित्र मुझसे अच्छा नहीं बनता है, मैं बना देता हूँ। देखिएगा अगर हम बात करते हैं यहाँ पर ये अपना जो है यूपी है और इसके बगल में अपना जो है क्या है, उत्तराखंड है, ठीक है। इसके बगल में हमारा जो है अपना बिहार है और इसके बगल में अपना मध्य प्रदेश है, इसके बगल में अपना जो है हरियाणा की बात भी इधर इधर साइड में आ जाती है, ठीक है। लेकिन हम क्या करते हैं साहब कि अभी हम केवल यूपी और यूके की बात करते हैं, तो यहाँ पर ऑपरेशन ग्रीन क्या है, ऑपरेशन ग्रीन ये था कि उत्तराखंड और यूपी जब अलग हुआ था, अलग होने से फिर क्या हुआ कि एक स्कीम चलाई गई।
वहाँ पर स्कीम इसलिए चलाई गई क्योंकि वृक्षों की कमी हुई तो यहाँ पर इस योजना को लाया गया, योजना को लाया गया, इसी का नाम रख दिया गया ऑपरेशन ग्रीन, ठीक है ना। वृक्षों की कमी से संबंधित है क्या है सर? Operation green. और मैंने ऊपर अभी एक चीज़ बताई थी, ग्रीन पीस किससे संबंधित है? पर्यावरण संरक्षण के लिए। भारत की आर्द्रभूमि किससे संबंधित है? जी हाँ, रामसर किससे संबंधित है? आर्द्रभूमि से संबंधित है, ठीक है ना। तो दिमाग में ये चीज़ें रखना है। लियोपोल्ड किससे संबंधित है? हमें अधिप्रभाव ENVIORNMENT का आकलन करने के लिए। ऐसे पगमार्क क्या, क्या है? जनसंख्या का आकलन करने के लिए जो वन्य जीव होते हैं। तो चीज बहुत इंपॉर्टेंट चीजें पढ़ा रहा हूं, जरा ध्यान दीजिएगा। रतन जोत किससे संबंधित है? जेट्रोफा। जेट्रोफा किससे संबंधित है? बायोडीजल से संबंधित है। तो चीजें बिल्कुल आपके दिमाग में बैठनी चाहिए। ऑपरेशन ग्रीन किससे संबंधित है? वृक्षों की कमी से संबंधित है। यूपी और उत्तराखंड से पहले ये जुड़ाव माना जाता था। अब क्या है, यूपी में इसको परियोजना का लाया गया है। एक सुनिएगा, एक जुलाई 2001 से उत्तरा, उत्तर प्रदेश में प्रारंभ होने वाली ऑपरेशन ग्रीन योजना उत्तराखंड के अलग होने के बाद ही आई थी। विभिन्न सरकारी विभागों, विद्यालय और निजी संस्थानों के सहयोग से वृक्षारोपण कार्यक्रम अब कराया जाता है, ठीक है ना। अब हमारे यहाँ बहुत सारे ऐसे प्रोसेस चलते हैं। तो 1 जुलाई 2001 को यहाँ पर हमारा स्थापित किया गया, ठीक है, ये भी नहीं भूलना है। एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, डबल स्टार में लगा लेना है। प्रथम जैव मंडलीय आरक्षित क्षेत्र। देखिएगा राइटिंग दोस्तों कुछ नहीं होता है, राइटिंग मेरी इसलिए ख़राब हो जाती है क्योंकि बहुत अच्छी भी राइटिंग है लेकिन बहुत सारी चीज़ें लिखनी होती है। और मैं तो मेहनत करता हूँ साहब, मैं मेहनत इसलिए करता हूँ साहब क्योंकि अपने हाथों से पढ़ाता हूँ, जैसे एक माँ का भोजन होता है और बच्चा खाता है, ऐसा समझ लो कि मैं अपने हाथों से करता हूँ, मैं किसी का यहाँ पर टेपने वाला काम नहीं करता साहब, ठीक है ना। ये अपनी अपनी राइटिंग है और तुरंत लिखता हूँ, तुरंत ही वीडियो बनती है, समझ लो आप। नहीं तो अगर मेरे पास लिखा हुआ रखा हो ना तो चीज़ें बिल्कुल आसान हो जाए, मैं दिन भर आपको लाइव चलाऊँ, क्योंकि मेरे पास कोई सर ऐसा साधन नहीं है कि चीज़ों को मैं टाइप करवा लूँ, चीज़ों को मैं बहुत अच्छी तरीके से करवा लूँ। परेशान मत होना क्योंकि हम ऐसे ही बंदे हैं, अपने देसी बंदे। प्रथम जैव मंडलीय आरक्षित क्षेत्र नीलगिरी, जो इंडियन फर्स्ट, इंडियन का फर्स्ट जो है आरक्षित क्षेत्र है। पूछा क्या गया था, क्वेश्चन कैसे था सुनिएगा। कहा था कि यह बता दीजिएगा इनमें से निम्न में से कौन सा प्रथम जो है जैव आरक्षित क्षेत्र है। तो उसमें ऑप्शंस बहुत सारे थे, अंडमान निकोबार भी था, नीलगिरी भी था, ठीक है ना, दोदा बेटा भी था। तो ऑप्शंस में आपको क्या लगाना है, नीलगिरी था इंडिया का फर्स्ट जैव मंडलीय आरक्षित क्षेत्र जो 1986 में भारत में लागू हुआ, भारत में जो है इसको किया गया, आरक्षित क्षेत्र को कवर किया गया। क्लियर। तो नीलगिरी आपको नाम नहीं भूलना है, एक बार सन आपको भूल जाना है, नीलगिरी आपको नहीं, सभी के सभी की चीजें आपको याद रखना है कि पगमार्क क्या है, सामाजिक वानिकी कार्यक्रम क्या है, लियोपोल्ड मैट्रिक्स क्या है, रामसर संधि क्या है, रतन जोत क्या है। एक बार सन भले ही भूल जाना, लेकिन भाई मेरे संबंधित किससे है ये मत भूलना, ठीक है ना। ग्रेट बैरियर रीफ कहां पर है, ये चीजें आपको नहीं भूलनी है। अब हम लास्ट पॉइंट पर बात करते हैं, लिविंग प्लेनेट सूचकांक। लिविंग प्लेनेट सूचकांक से ये क्वेश्चन आपका बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो ही सब्सक्राइब और लाइक करें, वरना हमारे लिए आपका क्या है ना, सिर्फ इतना है कि जैसे आपके परिवार आपकी राह देख रहे हैं एक सरकारी विद्यालय में सरकारी सीट की, वैसे ही अपन, अपन ये चाहता है कि सरकारी विद्यालय में सरकारी सीट मिल जाए, जल्द ही आपसे मौका मिले।
ठीक है ना। जी हाँ, मिलने का। दोस्तों अगर हम बात करते हैं लिविंग प्लेनेट सूचकांक, लिविंग प्लेनेट सूचकांक क्या है कि क्या है, यह जैव विविधता की जो है स्थिति का सूचकांक है। जैव बायो जो है बायोडाइवर्सिटी की बात करते हैं, ठीक है ना। जैव विविधता को सही लिखने ना यहाँ पर, जैव विविधता की क्या है, एक स्थिति का सूचकांक है, ठीक है ना, सूचक है। क्या है सूचक कि यहाँ पर अगर हम बात करते हैं कि आपके क्वेश्चंस में अगर ये आ जाए कि लिविंग प्लेनेट सूचकांक क्या है, तो आपके ऑप्शंस में अगर कहीं पर बायोडाइवर्सिटी आ जाए, जैव विविधता आ जाए, हॉट स्पॉट आ जाए तो मार देना, ठीक है। अब सुनो क्वेश्चन कहाँ से बनते हैं, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट यहाँ से बनते हैं कि हॉट स्पॉट क्या है, तो हॉट स्पॉट किससे संबंधित है, बहुत बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि जैव विविधता से संबंधित है। हॉट स्पॉट किससे संबंधित है, जैव विविधता। ये मोबाइल वाला हॉट स्पॉट नहीं है साहब, ठीक है ना, अपन लोग वाईफाई से जोड़ लेते हैं। जी हाँ, याद रखिएगा हॉट स्पॉट किससे संबंधित है, आपके जैव विविधता से संबंधित है। इसका, इसका नाम मैं इसके बारे में बता, बता देता हूँ, शब्द का प्रयोग किया था नॉर्मन मायर्स ने किया था। कब किया था, 1988 में प्रयोग किया था। ये नहीं आएगा कब की, लेकिन ये आ सकता है। लेकिन आपको बस इतना याद रखना है, सिंपली पूछा जाएगा कि हॉट स्पॉट किससे संबंधित है, जैव विविधता से संबंधित है। जैव विविधता को ही हॉट स्पॉट कहलाते हैं। बहुत सारे ऐसी जगह होती हैं जैव विविधता, यानी अगर हम बात करें 1500 से अधिक स्थानिक प्रजातियां भी यहाँ पर पाई जाती हैं, ठीक है। अब हम यहाँ पर बात करें नामर, जो नॉर्मन मायर्स हैं, इन्होंने अपने शोध में 10 हॉट स्पॉट जो है, हॉट स्पॉटों का उल्लेख किया था। ये क्या होते हैं, एक जगह होती हैं, और यहाँ पर आपको दिमाग में रखना है कि पूरे अगर विश्व में पूछा जाए, पूरे अगर विश्व में हॉट स्पॉट की संख्या पूछी जाए तो 35 है, 35 है। लेकिन अपने इंडिया की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हमेशा ही एग्जाम में पूछा जाता है, इसको अपने ब्रैकेट में बंद कर लेना नोटबुक में लिख के। क्या कि जैव विविधता का हॉट स्पॉट भारत का क्षेत्र कौन है। अगर, अगर अभी, अभी मैंने ऊपर वाले वीडियो में ये पढ़ाया है कि भारत का प्रथम जैव मंडलीय आरक्षित क्षेत्र कौन सा है, तो आपने कहा इंडियन फर्स्ट जो जैव मंडलीय आरक्षित क्षेत्र है वो है नीलगिरी, 1986 में स्थापित हुआ, ठीक है, नीलगिरी। लेकिन अगर मैं ये कह दूं कि प्रथम हॉट स्पॉट भारत का कौन है, तो भारत का हॉट स्पॉट जो क्षेत्र है दोस्तों एक यानी अंडमान निकोबार है। ये भी आपको दिमाग में रखना है। क्या अंडमान निकोबार है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है अंडमान निकोबार। मैं बार बार कह रहा हूं, मैं बार बार कह रहा हूं, क्या अंडमान निकोबार क्या है सर, जैव विविधता यानी बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है। मैंने कहा जैव विविधता दिवस अभी मैंने ऊपर चर्चा की 22 मई की, ठीक है दोस्तों। कैसा लगा ये वीडियो? ऐसे ही फास्ट वीडियो पाने के लिए चैनल को अगर अच्छा लगा हो अपने परिवार से जुड़ जाएगा, अपने माता पिता को जय हिंद वंदे मातरम। हाँ, एक भूल कर रहे हैं आप, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, अपने 5 दोस्तों को शेयर कर देना और टेलीग्राम से जुड़ जाना, गुरुजी एक स्पेस देना और W O R L D G U R U J जो है यही करना अपना, क्या ये वाला लोगो देखना है और G U R U J I और थोड़ा सा space W O R L D, Telegram को ज्वाइन कर लेना है। टिकटॉक पर अगर आपने नहीं अभी तक जो है फॉलो किया है, गुरुजी कोई स्पेस नहीं है, 9628, अपना लोगो हर जगह देखना है, नहीं तो बहुत दुरुपयोग भी हो सकता है। हमारी बहनें होती हैं वो कहीं ना कहीं मैसेज पहुंच जाए, ठीक है ना, गलत जगह तो कोई दुरुपयोग कर सकता है। जय हिंद, वंदे मातरम। यूं ही मुस्कुराते रहिएगा। मैथमेटिक्स का क्लास थोड़ी ही देर में आएगा, नेक्स्ट क्लास हर क्लास आपको मिलेगी, कोई दिक्कत नहीं है, अकेला बंदा काफ़ी है सबके लिए। जय हिंद, वंदे मातरम।